प्रकास का प्रावर्तन के जो भी महत्वून अब्जेक्टिव है मैं वह बताऊंगा तो प्लीज आप लोगी इस वीडियो को अंतक जरूर देखे और साथ में अपना एंसर कमेंट करके जरूर बताईए ठीक है तो चलिए स्टार्ट करते हैं फर्स्ट कोच्चे ने क्या समतल दर्पन में बने परतिवीम को परदे पर उतार सकते हैं ओप्शन ए हाँ बी नहीं सी निश्ची तोर पर कहना कठीन है और डी प्रिस्थितियों पर निभर करेगा तो दिखे आपको पता होना चाहिए अगर आप पढ़ है प्रकास का प्राव प्रावर्तन होगा नियमिती अनियमिती विश्रित प्रावर्तन नहीं होगा ठीक है तो अप्शन दू क्या आपलो कमेंट कीजिए तो देखे दू का आप्शन सी सयोगा विश्रित कौन सयोगा सी कुष्च्चन नमबर तीन है विश्रित प्रावर्तन में प्रावर्तन के न यमों को पालन होता है नहीं होता है कभी होता है कभी नहीं होता है प्रावर्तन ही नहीं होता है बताइए तीन के कमेंट करके तो दिखिए तीन के option A होता है ठीक है option A होगा question number 4 है उत्तल दर्पन प्रावर्तक सत परलंबत गिर्ती किरने फोकस पर अभी सारित होती है अब सारित होती है समानांतर हो जाती है अब सारित होती लगती है बताए इसका कौन सही होगा तो देखे इसका option C सही होगा समानांतर हो जाती है कुश्चे नमबर पांच है किसी दर्पन पर दर्पन में वास्तविक परतिविम नहीं बन सकता है समतल दर्पन में अफदल दर्पन में समतल तल्था अफदल दर्पन में सभी दर्पन में वास्तविक परतिविम बन सकता है पांच लोग के आप लोग कमेंट करके बताईए तो दिखे इसका उप्षन आपको A सही होगा ठेक कुश्चे नमबर 6 है दंत भी ससक्ये किस दर्पन का उप्योग मरीजों के दात के बड़ा परतिवीम देखने के लिए करता है समतल दर्पन, अबतल दर्पन, उत्तल दर्पन, इन में से सभी आप लोग कमेंट करके बताईए तो दिखे चठा के अंसर होगा आपको B, अबतल दर्पन, कुश्चे नमबर 7 है यदि किसी बिम का परतिवीम का आवर्धन रिनातमक है तो उसकी परतिवीम के प्राकिरति क्या होगी बास्तविक और उल्टा, बास्तविक और सीधा, अभासी और सीधा, अभासी और उल्टा बताईए साथ के कमेंट करके कौन सही होगा तो देखिए, साथ का A सही होगा, बास्तविक और उल्टा आप comment में ध्यान कम दिजिएगा और last में में total बताईएगा कि total question में आपको कितना question सही हुआ question number 8 है निमिलिखित में कौन उत्तल दर्पन की focus दूरी है जिसकी वक्रता तिर्जा 32 cm है तो आप पढ़े है तो एक बात ध्यान में रखेगा कि अपतल दर्पन की focus दूरी वक्रता तिर्जा की आधी होती है तो इसमें वक्रता तिर्जा कितना है 32 cm है तो इसका focus दूरी कितना होगी आप लोग हमें comment करके बताईए आठ का option कौन सही होगा तो सी सही होगा आपको पता होगा कि plus 16 cm आधी होती ये वात आप ध्यान में रखेगा अगर यहां मालीजे वक्रता तिर्जा focus दूरी 20 cm होती और अगर वक्रता तिर्जा हमें ग्याद करना होता तो दूगू नहीं कर देते ठीक है लेकिन यहां focus दूरी ग्याद करना होग्रता तिर्जा है तो आधी कर देंगे ठीक question number 9 है प्रावर्तन के नियम से निर्धारित होता है आपतन कुन प्रावर्तन कुन के बरावर होता है आपतन कुन बिचलन कुन बरावर होता है question number 10 है हावा निर्धात में प्रावर्तन के प्रावर्तन के कितने नियम है एक, दो, तीन, चार बताए कमेंट करके तो प्रावर्तन के दो नियम है question number 12 है किस दर्पन में बरावर्तिवी मनता है समतल में, अवतल में, उतल में इनमें से कोई नहीं तो इसका answer B सही होगा अवतल दर्पन कौन सही होगा B question number 13 है गुलिये दर्पन में फोकास अंतर इवां बक्रतार थिज्या की भी समन्ध है R बरावर 2R, F बरावर R, F बरावर R बटे 2, R बरावर F बटे 2 बताईए आप लोग कमेंट करके, तो देखिए 13 के option C सही होगा F बरावर R बरावर 2, क्या होता है? F बरावर R बरावर 2, option C question number 14 है, search light का परावर तक सता होता है उतल, अवतल, समतल, उतल और अवतल, आप लोग हमें बताईए तो देखिए 14 के आपको option C सही होगा, 14 तो हो क्या? 14 का option आपको B सही होगा, अवतल दरपन, ठीक है? समझ गए? search light का परावर तक सता होता है, उतल, अवतल इसमें अंसर आपको B सही होगा, अवतल, ठीक? question number 15 है, डाढ़ी बनाने में कौन सा दरपन उतल होता है? समतल, अवतल, उतल, इन में से कोई नहीं देखिए 15 के आपको C सही होगा, अवतल दरपन, ठीक है? question number 16 है, दरपन सुत्र है 1 वटे V, माइनस 1 वटे U, बरावर 1 वटे F B है 1 वटे F, पलस 1 वटे U, बरावर 1 वटे V ठीक है? और C है 1 वटे F, पलस 1 वटे B, बरावर 1 वटे U और D है 1 वटे B, पलस 1 वटे U, बरावर 1 वटे F देखिए, इसका एंसर, option D सही होगा, सुला के ठीक? सुला के कौन सही होगा? D 17 है किसी दर्पन में केवल अभासी पर्तिवीम बनेगा समतल दर्पन, अभतल दर्पन, उत्तल दर्पन, समतल तथा उत्तल बताईए आप लोग 17 के कौन सही होगा तो देखिए 17 के option D सही होगा, समतल तथा उत्तल ठीक है question number 18 है समतल दर्पन में पर्तिवीम की प्राकिर्ती क्या होती है बास्तविक, बास्तविक तथा सीधा, बास्तविक तथा उल्टा, अभासी तथा ब्रावर आप लोग हमें कमेंट कीजिए 18 के answer आप लोग बताईए तो इसका भी option D सही होगा, ठीक question number 19 है गोलिये दर्पन की फोकस दुरी उसकी वक्रता तिर जाके आधी होती है आपको पता होना चाहिए इसे पहले बार भी मैं डिसकर्च उपर कर चुका हूँ तो इसका option A ही सही होगा 20 है एक उत्तल दर्पन में बना पर्तिवीम हमें सा होगा वास्तविक और हास्रित कालपनिक और हास्रित वास्तविक और आवर्धित और D है कालपनिक और आवर्धित आप लोग कमेंट कीजिए तो देखें 20 का आपको 20 है होगा कालपनिक और हास्रित ठीक है option B question number 21 है इंट है 21 है इंट है प्रादर्सी पदार्थ अपरदर्सी पदार्थ पारवासी पदार्थ कोई नहीं तो देखें 21 का option 20 है होगा बहुत असान question है अपरदर्सी पदार्थ एक मनुस के समतल दर्पन की और 3 मिटर सिकेंड के चाल से रहा है मनुस के दर्पन में अपना परतिवियों की चाल से आता हुआ परतित होगा option है 3 मिटर परतिसेकेंड 1.5 मिटर परतिसेकेंड 6 मिटर परतिसेकेंड 4 मिटर परतिसेकेंड आप लोग comment कीजिए बताए 22 के कौन सही होगा तो देखे 22 का option C सही होगा 6 मिटर परतिसेकेंड अगला question है 23 है सनिउगामी फोका संभाव है के वाल उत्तल दर्पन में अपतल दर्पन में समतल दर्पन में सधारन कांच में आप लोग बताए 23 का कौन सही होगा तो देखे 23 का option B सही होगा 23 का option आपको B सही होगा अपतल दर्पन में question नमबर 23 का आपको answer पता होगा कौन होगा B अपतल दर्पन question नमबर 24 है दर्पन की फोकास दूरी 20 cm थे इसका वक्षता 30 या कितना होगी तो आपको बताए 20 दूला 40 cm option इसका D सही होगा ठीक question नमबर 25 है यादि किसी बस्तू का दर्पन के सामने निकट रखने पर पर्टीबिन सिधे बने किन्तो दू रखने पर उल्टा परतीबिन तो वह दर्पन होगा सम्तल दर्पन अपतल दर्पन उत्तल दर्पन सम्तल तथा उत्तल दर्पन आप लोग बढ़ताईए तो देखिए 25 का 20 है होगा समतल यानि अबतल दर्पन ठीक option 20 है होगा question number 26 है किसी यदि किसी बस्तु को एक दर्पन के समुक किसी भी दूरी पर रखने से उस बस्तु का परतिवियूं सहिदव सीधा हो और छोटा बनता है तो वह दर्पन होगा समतल उत्तल अबतल इन में से कोई नहीं आप लोग 26 की कमेंट कीजिए तो देखिए 26 का option 20 है उत्तल दर्पन से प्रतिवियूं सहिदा बनता है वकरता केंद तथा फोकस की बीच वकरता केंद तथा अनंत के बीच धुरूब तथा फोकस के बीच कहीं भ 27 के option आपको पता हो गया कौन होगा सी धुरूब तथा फोकस की बीच कुश्चा नमर 28 है किसी बस्तू को हम तभी देख पाते है जब वो बस्तू परकास को अवसूसित करे प्रावर्तित करे अफवर्तित करे आप लोग हमें बताए कमेंट करके इसका एंसर कौन होगा तो 28 22 का option आपको भी सईयोगा प्रावर्तित करे कुश्चा नमर 29 है परकास एक डैस है तरंग है उर्जा है बुद्धूत है इन में से कोई नहीं तो 29 का आपको option सईयोगा भी उर्जा है ठीक है आप लोग देखिए कुश्चा नमर 30 है अपतल दर्पन की फोकस से चलती किरने प परधान अक्ष के समानंतर हो जाती है परधान अक्ष के लंबवत हो जाती है दूब्र से गुजरती है वक्रत किंद से गुजरती है आप लोग answer बताईए हम लोग हमें लगता है कि हम जल्दी answer आपको बता देते हैं लेकिन आप लोग comment की जैए पहले answer 30 का कौन सही होगा तो देखिए 30 का option A सही होगा ठीक है A सही होगा परधान अक्ष के समानंतर हो जाती है Question number 31 है क्या समतल दरपन में बने परतिविम को परदे पर उतार सकते है हाँ नहीं निश्ची तवर पर कहना कठीन है इनमें से कोई नहीं 31 का आप लोग बताईए तो इसका option B सही होगा नहीं ठीक Question number 32 है परकास के किरने किसी समतल दरपन में 60 degree का कौन बनाते है हुए तकराती है तो उसका प्रावर्तन कौन होगा 60 degree 30 degree 45 degree 90 degree तो देखिए आप लोग कमेंट कीजिए 32 का answer तो 32 का option A सही होगा 60 degree ठीक है Question number 33 है समतल दरपन से किसी बस्तू का प्रत्वीम बास्तविक बनता है अभासी बनता है बरा बनता है छोटा बनता है तो 33 के बताईए तो देखिए 33 का आपको option B सही होगा अभासी या काल्पनी कह सकते है ठीक है 34 किसी बस्तू का अपतल दरपन द्वार बने प्रत्विक अभासी सीधे तथा बस्तू से बाना पाये गया तो बस्तू स्थिति कहा होनी चाहिए मुख्य फोकस तता वक्रता किंध के बीच वक्रता केंदर के बीच वक्रता किंदर से पड़े और दरपन के धुरूब तथा मुख्य फोकस के बिच तो देखिए 34 का आपको option D सही होगा दरपन के धुरूब तथा मुख्य फोकस के बिच Question number 35 है निमलिखित में किस दरपन दोरा किसी बस्तू का परतिविम मिल सकता है Question number 36 है जिन पदार्थ से होकर परकास पूर्ण रूपेन गमन निकल जाते है उससे कहते हैं प्रावसी पदार्थ, छाया आपरदर्सी पदार्थ, प्रादर्सी पदार्थ आप लोग बताईए 37 के कौन सही होगा काफी असान question है तो देखिए 37 के आपको अप्शन दी सही होगा पारदर्सी पदार्थ question number 38 है गोलिये दर्पन दोरा बने परतिविम का वर्धा निरात्मक हो तो प्राप्त परतिविम उल्टा होगा सीधा होगा तो देखिए 38 का आपको अप्शन एही सही होगा तो आगे पढ़ने के जुरूत नहीं है कि उल्टा होगा कैसा होगा उल्टा ठीक है question number 49 है परकास जिस सतह से टकरा कर अपनी हिमाध्य में लोटती है उसे हम कहते है प्रावर्तन प्रावर्तक सतह अपवर्तित सतह बताईए 49 के कौन सही होगा तो देखिए 49 के 20 सही होगा प्रावर्तक सतह ठीक है question number 40 है solar cooker में विवार किया जाता है अपतल दर्पन का उत्तल दर्पन का समतल दर्पन का परवलिक दर्पन का बताईए 40 का कौन सही होगा तो देखिए 40 का आपको A सही होगा अपतल दर्पन का question number 41 है अपतल लेंस की आवर्धन होता है यू बटे भी, यू भी, यू पलस भी, यू भी बटे यू देखिए इसका एंसर आपको B सही होगा यू भी यू इन्टू भी ठेक question number 42 है परकास के कीरन गमन करती है सीधी रेखा में, टेढ़ी रेखा में, किसी भी दिशा में, उप्युक्त सभी question number 44 है कालपनिक परती में हमेशा सीधा होता है, ओंध होता है, उल्टा होता है, तिर्चा होता है question number 44 के कौन सेयोगा सीधा question number 45 है question but question number 99 समतल दर्पन में, परती में परती में का आवर्धन होता है, एक से कम, एक से ज़्यादा, एक के बरावर सुन्ने तो दिखिए 75 के आपको Option C सेयोगा, एक के बरावर कोश्चन नमबर 46 है उत्तल दर्पन में प्रावर्तक सत्ह परलंबत गिन्ती किरने गिर्ती किरने फोकस पर अभी साडित होता है अब साडित होती है समानांतर हो जाती है अब साडित होती है बताइए 46 के कौन सही होगा तो देखिए 46 के आपको उप्षन D सायोगा अब साडित होने लगती है ठीक है उप्षन D कोश्चन नमबर 47 है गुलिये दर्पन में प्रावर्तन के नियम का पालन नहीं होता है होता है दर्पन की प्राकृतिक एनुसार होता है वही विशरित प्रावर्तन होता है तो देखिए 47 का आपको उप्षन D सायोगा होता है ठीक कोश्चन नमबर 48 है गुलिये दर्पन में दुरिये को सादा किसके सापेक्षमापते है धुरूब के फोकस के वक्रता किंदर के किसी भी नियत बिंदू के तो देखिए 48 का आपको उप्षन A सही होगा धुरूब के कोश्चन नमबर 49 है अनंद परिस्तित किसी बिम का परतिबिम अप्तल दर्पन की फोकस पर बनता है तो उसका वर्धन क्या होगा कोश्चन नमबर 50 है मोटर गारी के चाले के सामने लगा रहता है समतल दर्पन उतल दर्पन अपतल दर्पन एक पतला लिंस तो देखिए 50 के 20 में 20 है होगा उतल दर्पन ठीक है